आज हम सर्दियों के ऐसे खास लड्डू बनाने वाले हैं जो सिर्फ एक चम्मच घी से बनकर तैयार होंगे। ये लड्डू आपको ताकत तो देते ही हैं, लेकिन इसके साथ-साथ आंखों की रोशनी बढ़ाने में, सिर दर्द को दूर करने में और माइग्रेन में भी बहुत राहत देते हैं। तो चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो यहाँ पर हमने लिया है एक पैन जिसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप फॉक्स नट। फॉक्स नट जिसे हम फूल पताशे भी कहते हैं, जिसे हम मखाने भी कहते हैं, इन्हें मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। ये बहुत ही जल्दी ऐसे क्रिस्पी होने लग जाते हैं। जब ये ऐसे टूटने लग जाएं, क्रिस्पी हो जाएं, उस टाइम पर हम इन्हें बाहर अलग से किसी प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम बाकी की चीज़ें रोस्ट करेंगे। जैसा कि मैंने कहा कि एक चम्मच घी हमें चाहिए इन लड्डुओं के लिए, तो एक चम्मच घी हम पैन में डाल देंगे। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ अखरोट। एक चौथाई कप अखरोट मैंने लिया है। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हैं या जो आप यूज़ करना चाहते हैं वो आप इसमें अपनी पसंद से डाल सकते हैं। कम करना हो कम कर सकते हैं, ज़्यादा डालना हो ज़्यादा डाल सकते हैं। अखरोट मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप लिया है, अच्छे से रोस्ट किया, बाहर निकाल दिया। अब इसमें मैं डाल रही हूँ काजू। काजू भी मैंने एक चौथाई कप ही लिया है। काजू 20-30 सेकंड में ही रोस्ट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जैसे ही इनका हल्का सा कलर चेंज होने लग जाएगा, इन्हें भी मैं बाहर निकाल दूंगी। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ मिक्स सीड्स। इनका पैकेट बहुत ही आसानी से ड्राई फ्रूट की शॉप पर मिल जाता है या किसी सुपरमार्केट से भी आप ले सकते हैं। चार पांच तरह के सीड्स एक साथ एक ही पैकेट में मिल जाते हैं। एक चौथाई चम्मच ये मैंने लिया है। 10-20 सेकंड में ही ये चटकने लग जाते हैं, बढ़िया से फूल जाते हैं। इन्हें भी हम बाहर निकाल देंगे। लास्ट में मैं इसमें रोस्ट करूंगी बादाम। ये भी मैंने एक चौथाई कप ही लिया है। आप ड्राई फ्रूट्स जैसा कि मैंने पहले बोला अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इनका भी कलर एक मिनट के अंदर अंदर चेंज हो जाता है और ये चटकने भी लग जाते हैं। उस टाइम पर बादाम को भी हम बाहर निकाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स हमने सारे के सारे रोस्ट कर लिए हैं। इन्हें पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। जैसे ड्राई फ्रूट्स ठंडे हो जाएंगे इन्हें हम निकाल देंगे ब्लेंडिंग जार में। आप चाहें तो इन्हें आधा आधा करके भी पीस सकते हैं, चाहे तो सारे एक साथ डाल दीजिए और पीस लीजिए, टोटली आपका चॉइस है। आप चाहें तो इसे दरदरा रख सकते हैं, चाहें तो पूरा पाउडर बना सकते हैं। मैं इनका पूरा पाउडर बना रही हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इन्हें पीस लिया है और पूरा पाउडर बना दिया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ली है मैंने कढ़ाई और कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ एक लीटर दूध। मैंने फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। इस दूध में मैं डाल रही हूँ 100 ग्राम खसखस। खसखस को पोस्त दाना या पॉपी सीड्स भी कहा जाता है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर एक कप लिया है नारियल का गोला, जो सूखा नारियल होता है वो मैंने लिया है कद्दूकस करके।
अब यहाँ पर हम सबसे पहले इसे मिक्स करेंगे और दूध में उबाल आने देंगे। हमारा काम ये है कि हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, तब तक पकाएंगे जब तक ये पूरा जो मिक्सचर है वो थिक नहीं हो जाता, पूरा का पूरा जो दूध है वो सूख नहीं जाता। तो बस देखिए अब दूध में उबाल आ गया है, बहुत ही बढ़िया। बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे, ऊपर जो मलाई जम जाएगी वो भी हम दूध में ही मिक्स करते रहेंगे। बस अगर आपको किचन में कोई और काम है तो वो भी आप साथ के साथ कर सकते हैं। ये देखिए दूध अब बहुत ही थोड़ा सा बच गया है, तो इस टाइम पर इसे लगातार चलाएंगे। ध्यान रखेंगे कि लास्ट में थोड़े से ये छींटे भी उड़ते हैं तो आपको लग सकती है, बच्चे हों तो उन्हें थोड़ा दूर रखिएगा। अब देखिए पूरा जो मिक्सचर है वो ड्राई हो चुका है, तो ड्राई फ्रूट्स जो हमने पीस कर रखे थे वो इसमें डाल देंगे और बहुत अच्छे से इसे हम मिक्स करेंगे। जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो, अ, जो नारियल और पौष दाना हम लोगों ने बहुत अच्छे से भूना है उसके साथ में हमें इसे मिक्स कर देना है। ये लड्डू सर्दियों में बहुत फ़ायदा करते हैं, तो आप इन्हें ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये देखिए जैसे ये मिक्स हो जाएगा इसमें मैं डाल दूंगी इलायची पाउडर। 8 से 10 इलायची को मैंने कूट लिया था। इसके साथ ही 2 छोटे चम्मच मैंने यहाँ पर ड्राई जिंजर पाउडर, जिसे सौंठ का पाउडर कहते हैं, वो डाला है। और 1 कप मैं यहाँ पर मीठे के लिए डाल रही हूँ देसी खांड। आप चाहें तो इसकी जगह चीनी भी ले सकते हैं, आप चाहें तो इसकी जगह गुड़ भी ले सकते हैं, ये टोटली आपका चॉइस है। चीनी डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए 3-4 मिनट के लिए और पकाएंगे और जैसे ये हो जाएगा उसके बाद गैस को बंद कर देंगे और ये जो मिक्सचर है उसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, इतना ठंडा करेंगे कि हम बस इसे छू सकें। जैसे ही मिक्सचर ठंडा होगा बस थोड़ा-थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इसके लड्डू तैयार कर लेंगे, लड्डू बना लेंगे। बहुत आसानी से ये बन जाते हैं, बहुत नरम नरम बनते हैं, बच्चे हों बुज़ुर्ग हो सब इसे बहुत आसानी से खा सकते हैं। तो सारे लड्डू हमने तैयार कर लिए हैं और मैंने इसे गार्निश किया है थोड़े से सीड्स के साथ में। तो ये देखिए टेक्सचर देखिए इसका, बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार हुए हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।